Very very good morning friends, आज का वीडियो में, आज के सेशन में आप लोग का स्वागत है। आज हम लोग ASANSOL DIVISION का जेई डिपार्टमेंटल क्वेश्चन पेपर जो कि 27 मई 2022 का क्वेश्चन है, आज उसको सॉल्व करने का कोशिश करेंगे। ये क्वेश्चन को मनोज कुमार जी ने ASANSOL DIVISION से इसको भेजे हैं, जिनका कि अभी लेटेस्ट जो ASANSOL DIVISION में एग्जाम हुआ था उसमें जेई मैकेनिकल पावर में उनका सिलेक्शन हो गया है। तो उनको चलिए बहुत ढेर सारे शुभकामनाएँ, मैनी मैनी कंग्रेचुलेसन्स। तो वो हमको शेयर किए थे कैसे वो वीडियो देखें, कैसे प्रिपरेशन किए, कितना टाइम दिए, उसमें कैसा ट्रिक आजमाए, ये सब सब कुछ शेयर किए हैं, जो कि हम किसी वीडियो में आप लोग को अच्छा से बताएंगे। तो चलिए आप लोग भी ऐसे ही मेहनत कीजिए, जैसे कि चलिए आप लोग का भी डिपार्टमेंटल एग्जाम में आप लोग का भी चलो बढ़िया जाए और आप लोग का भी सिलेक्शन हो जाए। तो जैसे हम हर बार बोलते हैं कि जितना आप लोग वीडियो देखेंगे, जितना बढ़िया से समझेंगे, जितना आप लोग कोशिश करेंगे, उतना ही आप लोग के लिए अच्छा रहेगा। और रैंडमली ऐसे पढ़ के कुछ फ़ायदा नहीं। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा देरी नहीं करते हैं, आज का सेशन शुरू करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन आप लोग का क्या है इसमें। तो चलिए पहला क्वेश्चन में चलते हैं। देखिए यहीं पर पहला क्वेश्चन है, when transition coupling is used. ये देखिए जो टीसी कपलिंग हम लोग बोलते हैं, कभी-कभी एग्जाम में टीसी कपलिंग आता है, टीसी लिख देता है, इसका मतलब होगा ट्रांजिशन कपलिंग। तो इसमें आप लोग हमेशा, अ, ट्रांजिशन कपलिंग में एक चीज़ देख लीजिएगा, आप लोग को जानकारी के लिए बता लें, ट्रांजिशन कपलिंग में देखिए आप लोग का सीबीसी कपलिंग रहेगा, उसके बाद आप लोग का स्क्रू कपलिंग रहेगा, उसके साथ आप लोग का साइड बफर रहेगा, आप लोग का साइड बफर रहेगा। तो इसमें क्या होता है, आप लोग जो ट्रांजिशन कपलिंग रहता है जो कि आप लोग का लोको में यूज होता है, आप लोग का पावर कार में भी देखा जाता है, जनरेटर कार में भी यूज होता है। तो इसमें क्या सुविधा होता है कि आप आईसीएफ कोच को भी जोड़ सकते हैं, एलएचबी कोच को भी जोड़ सकते हैं, और ज़रूरी पड़ने से आप लोग गुड्स को भी कपलिंग करके ले सकते हैं। तो चलिए यहीं पर क्या होगा आप लोग का आंसर, देखिए आप लोग जैसे बोले हैं आप लोग रेडी रहिए, हम क्वेश्चन रीड करेंगे, आप लोग यहीं पर ही अपना टेस्ट दीजिए और देखिए कि आप कितना मार्क सिक्योर कर रहे हैं। तो when transition coupling is used for connecting CBC and screw coupling, दोनों तरीके का कपलिंग आप लोग इसमें क्या कर सकते हैं। आप सॉरी फ्रेंड्स डी के साथ चलिए, for connecting CBC and screw coupling, both type का आप लोग कपलिंग को इसमें कनेक्ट कर सकते हैं।
RSP programme is budgeted under plan head. ये देखिए जैसे कि बोले थे प्लान हेड बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके बारे में भी वीडियो बनेगा, बहुत सारे वीडियो भी लोड है, उसको भी जाके यूट्यूब में आप लोग दे सकते हैं। तो यहीं पर रोलिंग स्टॉक प्रोग्राम जो आरएसपी मतलब हो गया रोलिंग स्टॉक प्रोग्राम जो होता है उसका जो बजट होता है वो प्लान हेड किसका अंदर में आता है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये प्लान हेड हो जाएगा, याद रखिए इंपॉर्टेंट है, प्लान हेड इक्कीस हो जाएगा, ट्वेंटी वन हो जाएगा। The minimum permissible buffer height above rail level to the centre of buffer. ये देखिए जब मिनिमम आप लोग को पूछ रहा है, मिनिमम आप लोग हज़ार तीस एम एम लीजिए, रिपीटेड क्वेश्चन है, और ग्यारह सौ पाँच जो होगा ये मैक्सिमम का केस में होगा, ये लीजिए। तो आप लोग दोनों ही डाटा यूज रखिए। और आप लोग का ओ आर सब देखिए, ओ आर सब के लिए जो लास्ट आप लोग का यहीं से टर्न आउट होगा तो क्या होगा, हज़ार नब्बे एम एम होगा आप लोग का C B C height और बफर हाइट, और उसी हिसाब से प्रोडक्शन यूनिट के लिए आप लोग का हज़ार पंचानबे हो जाएगा, हज़ार पंचानबे एम एम। इस सबको भी आप लोग याद रखिए, जाने का कोशिश कीजिए। The standard form for appointment of inquiry officer for the purpose of D N D A case is. ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है आप लोग का डिसिप्लिन और एपियर रूल जो होता है आप लोग का, उसमें जब भी अपॉइंट आप लोग का अपॉइंटमेंट होगा, इंक्वायरी ऑफिसर के लिए अपॉइंटमेंट होगा, तो उसके लिए भी आप लोग का एक तो मानक फॉर्म चाहिए, स्टैंडर्ड फॉर्म चाहिए। तो स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होगा, ये हो जाएगा एस एफ सेवन होगा, इसको भी याद रखिए। How many R O schedule of newly commission B C N wagon will be done before first P O? देखिए फ्रेंड्स, इसको आ, लास्ट कोई पेपर में इसको समझाया गया है, फिर भी उसको हम समझाने का कोशिश कर रहे हैं। देखिए यहीं पर आर ओ और आप लोग का पी ओ का सवाल हो रहा है, तो क्या है आप लोग का पहले बात देख लीजिए B C N, B C N में समझ लीजिए आप लोग का बी सी एन आप लोग का जिसका कि आप लोग का न्यू बिल्ड जब वागन आएगा उसके बाद छः साल बाद आप लोग का, सॉरी फ्रेंड्स, इसका आप लोग का जो बी सी एन रहेगा, बी सी एन में आप लोग का देखिए जब फर्स्ट न्यू बिल्ड होगा, न्यू बिल्ड वागन आएगा, उसका छः साल बाद आप लोग का क्या होता है, इसका फर्स्ट पीओच होता है, आप लोग का फर्स्ट पीओच होगा छः साल बाद होगा। तो इसमें आप लोग देखिए कि छः साल तो होगा, उसके अंदर में फर्स्ट पीओच के अंदर में आप लोग का आर ओ एच कितना होगा, रूटीन ओवरऑलिंग कितना होगा। तो बी सी एन वागन में आप लोग का जो आर ओ एच होता है ये देखिए जो पहला आप लोग का आरओच होगा नया बिल्ड है तो 24 मंथ होगा, और इसका जो सब्सिक्वेंट होगा उसके बाद जो भी आरओच होगा वो भी आप लोग का 24 मंथ में आप लोग का होता है। इसको याद रखिए कि बीसीएन वागन में फास्ट पीओच जो होगा छः साल में होगा और फास्ट आरओच जो होगा आप लोग का दो साल या 24 मंथ में होगा, इसको याद रखिए। उसके बाद निकालेंगे तो चलिए समझ लीजिए आप लोग का कि दो हज़ार आप लोग का अठारह में पकड़ लीजिए 2017 में कोई न्यू बिल्ट वागन है, बीसीएन है, इसका आप लोग का न्यू बिल्ट हुआ है आप लोग का 2017 में, तो ये आप लोग का क्या होगा 2023 में इसका क्या होगा फर्स्ट पीओच होगा। तो इसी बीच में हम लोग देखेंगे कि आप लोग का आरओच कितना बार होगा। तो 2017 के बाद आप लोग दो साल जोड़ दीजिए, पहला आरओच आप लोग का हो जाएगा 2019 में होगा, दो साल के बाद। उसके बाद क्या होगा आप लोग का 2021 में होगा। इसके बाद जो तीसरा और आरओच नहीं होके आप लोग का डायरेक्ट 2023 में पीओच होगा। तो उसी हिसाब से आप लोग का क्या होगा कि एक BCN wagon new built wagon का पीओच सर्किल के अंदर दो बार आप लोग का आरओच होगा। तो ऑप्शन बी के साथ चलिए। In ICF coach the load transmission from body to rail takes place through. ICF coach है लोड ट्रांसमिशन होगा तो आप लोग का बॉडी बॉडी से रेल तक होगा, किसका माध्यम से होगा, साइड बियरर के माध्यम से होगा। वही सेम कुछ सीन अगर आप लोग का गुड्स में होगा तो आप लोग का सेंटर पिवट के माध्यम से होगा, जरूर याद रखें। Through which arrangement the tractive force from one vehicle is transmitted to the adjoining vehicle. तो ये कौन सा माध्यम है, कौन सा अरेंजमेंट है जिसके माध्यम से ट्रैक्टिव फोर्स एक वागन से दूसरा वागन तक आप लोग का ट्रांसफ़र होगा। तो ये क्या होगा आप लोग का, ये हो जाएगा ड्रॉ गियर अरेंजमेंट। जो ड्रॉ गियर अरेंजमेंट रहता है इसका माध्यम से ट्रैक्टिव फोर्स जो होगा एक व्हीकल या एक वागन या एक कोच से दूसरा कोच या एक वागन से दूसरा वागन तक ट्रांसमिट होगा। Anti climbing feature of S type CBC is due to, ये देखिए आप लोग का एस टाइप जो सीबीसी कपलिंग रहता है इसमें एंटी क्लाइंबिंग फ्यूचर रहता है कि एक के ऊपर एक चढ़ेगा नहीं। अगर पकड़ लीजिए जैसे स्क्रू कपलिंग होता है, कुछ मेजर एक्सीडेंट हो जाने से एक के ऊपर एक कोच चढ़ जाता है, लेकिन आप लोग का ये देखिए जो एस टाइप सीबीसी है इसमें एक तो फ्यूचर्स दिया है एंटी क्लाइंबिंग फ्यूचर, जो कि कुछ अगर घटना हो जाएगा तो एक का ऊपर चढ़ेगा नहीं। तो इसके लिए ये किसका आप लोग का मॉडिफिकेशन करके दिया गया है, तो इसका जो हेड का जो शेप है यहीं पर ही यही फ्यूचर तो आप लोग को इसी में ही आप लोग का मॉडिफिकेशन करके दिया गया है। तो ये आंसर हो जाएगा the shape of its head हो जाएगा, हेड का शेप जो है उसी के अनुसार ही एंटी क्लाइंबिंग फ्यूचर उसी में ही मॉडिफिकेशन करके दिया गया है, याद रखिए।
नेक्स्ट चलते हैं, advantage of using axle mounted brake disc over conventional wheel thread brake block is that. ये देखिए एडवांटेज पूछ रहा है एक्सेल माउंटेड डिस्क आप लोग का पूछ रहा है डिस्क ब्रेक सिस्टम जो कि आप लोग का एल एच बी कोच में यूज होता है, वो कन्वेंशनल जो हम लोग यूज करते हैं आप लोग का व्हील और ब्रेक ब्लॉक जो यूज करते हैं उससे आप लोग का क्या एडवांटेज है। जैसे आप लोग जानते हैं इसमें क्या होगा, ये आप लोग का एल एच बी में डिस्क ब्रेकिंग करेंगे लेकिन आप लोग का कन्वेंशनल में व्हील को ब्रेकिंग करेंगे। तो इसमें क्या होगा, व्हील का जो आप लोग का घिसावट है आप लोग का डिस्क ब्रेक सिस्टम में घट जाएगा। तो यहीं पर आप लोग का क्या आंसर होगा आप लोग देख के इसको बता सकते हैं कि इसमें क्या होगा, इंक्रीज इन व्हील लाइफ, चक्का का जो लाइफ साइकिल है वो बढ़ जाएगा। क्यों बोलने से ये चक्का को ब्रेकिंग करेगा नहीं, डिस्क ब्रेक करेगा तो चक्का घिसने से बचेगा, चक्का घिसने से बचेगा तो आपका व्हील का लाइफ बढ़ जाएगा। ऑप्शन सी के साथ चलिए। In L H B bogie the braking force between bogie frame and coach body are transmitted by. ये देखिए एल एच बी बॉगी है, यहीं पर ब्रेकिंग फोर्स पूछ रहा है आप लोग का किसका बीच में, आप लोग का पूछ रहा है between bogie frame and coach body, coach body और बॉगी फ्रेम के बीच में आप लोग का जो ब्रेकिंग फोर्स है ये किसका माध्यम से ट्रांसमिट होगा। तो इसका आंसर आप लोग दे दीजिए, ये हो जाएगा आप लोग का ट्रैक्शन सेंटर हो जाएगा। तो आप लोग का जो टीसी होता है एलएचबी कोच में हम लोग टीसी बोलते हैं, उसी हिसाब से आप लोग का आईसीएफ कोच में सीपी बोल के बोला जाता है, सेंटर पिवट। तो इसी ट्रैक्शन सेंटर के माध्यम से ही आप लोग का जो ब्रेकिंग फोर्स है वो आप लोग का ट्रांसमिट होगा किस किस का बीच में, ये आप लोग का बॉगी फ्रेम और कोच बॉडी का अंदर में। Air spring is installed at, ये देखिए एयर स्प्रिंग पूछ रहा है, एलएचबी कोच में एयर स्प्रिंग यूज हो रहा है, जो एयर स्प्रिंग आप लोग का सेकेंडरी सस्पेंशन में रहता है, इसको याद रखिए। ए के साथ चलिए आप लोग, चलिए ए के साथ चलिए, सेकेंडरी सस्पेंशन होगा। Balance draft gear is able to minimize longitudinal jerk as, ये देखिए जो बीडीजी होता है आप लोग का एलएचबी कोच में, अभी आप लोग का सीबीसी जितना रैक में बीडीजी यूज हो रहा है, बीडीजी बैलेंस ड्राफ्ट गियर जो यूज हो रहा है, तो ये पूछ रहा है क्या के लिए समर्थ है, क्या मिनिमाइज करने के लिए, मिनिमाइज लॉन्गिट्यूडनल जर्क्स मिनिमाइज करने के लिए समर्थ है। तो इसमें कि, क्या आप लोग का <clears throat> system है जिसके माध्यम से आप लोग का जो लॉन्गिट्यूडनल जर्क हो मिनिमाइज होगा। तो ये देखिए आप लोग इसका आंसर दे सकते हैं, ये हो जाएगा आप लोग का slack created due to draft gear action is less. देखिए यहीं पर पूछ रहा है जो स्लैक आप लोग को क्रिएट होता है ड्राफ्ट गियर, ये एक्शन कम जाए घट जाएगा। उसके बाद elastomeric pad in front and rear of the H housing act as separate group during draft and buffing action. ये देखिए आप लोग का ये दूसरा वाला जो आप लोग का पूछ रहा है इलास्टोमेरिक आप लोग का pad in front and rear of the H housing act as separate group during draft and buffing action. इसमें आप लोग का ड्राफ्टिंग और बफिंग एक्शन में आप लोग का सेपरेट वर्क करेगा एच हाउसिंग जो है, तो ये आप लोग का ए और बी बोथ हो जाएगा। तो आप लोग ऑप्शन सी के साथ चलिए। The main purpose of providing elastomeric pad in caisson bogie. Caisson bogie देखिए आप लोग जो ई एम पैड यूज होता है, तो ई एम पैड का काम यही होता है कि आप लोग का व्हील का जो फ्लेंज होता है, फ्लेंज का घिसाव जो है ये घिसने से बचाता है, फ्लेंज ज़्यादा घिसेगा नहीं, इसीलिए आप लोग का ई एम पैड एडाप्टर के ऊपर आप लोग का ई एम पैड जो यूज करते हैं उसका कारण यही है कि व्हील का जो फ्लेंज है उसको घिसने से बचाता है, तो ये उसका रिड्यूस करेगा, घटाएगा, ज़्यादा आप लोग का फ्लेंज घिसेगा नहीं। तो ऑप्शन बी के साथ चलिए। ये देखिए यहीं पर कुछ नहीं है, फियाट बोगी है। देखिए फियाट बोगी में कौन सा आप लोग का बियरिंग यूज होता है, जैसे कि आप लोग जानते हैं cartridge taper roller bearing use होता है, वो भी डबल रो में होता है। तो चलिए ऑप्शन में चलते हैं। ये देखिए इसका कुछ क्वेश्चन आप लोग का ऊपर नीचे हो गया है, उसको थोड़ा जूम करके आप लोग को बताने का कोशिश कर रहे हैं। यहीं पर देखिए क्या हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा double row cartridge type taper roller bearing. ये देखिए आप लोग का ये हो जाएगा डबल रो में रहेगा, कैट्रिज टेपर रोलर बियरिंग हो जाएगा। तो ये आप लोग का ऑप्शन सी के साथ चलिए। नेक्स्ट चलते हैं, anti skid valve provided in W S B system L H B coach is also known as. देखिए एंटी स्किड वाल्व जो डब्ल्यू एस बी सिस्टम में यूज है उसको दूसरा क्या बोलते हैं, तो इसको डंप वाल्व भी बोला जाता है। याद रखिए एक कोच में चार के मात्रा में आप लोग का डंप वाल्व रहता है, तो एंटी स्किड जो वाल्व होता है उसको हम लोग डंप वाल्व भी बोलते हैं, याद रखिए। Lateral damper in freight bogies provided between. ये देखिए लेटरल डैम्पर, जैसे कि आप लोग जानते हैं चार प्रकार का डैम्पर होता है, उसी में से एक लेटरल डैम्पर है। तो लेटरल डैम्पर कहाँ पर फिट होता है, आप अपना आंसर लिख लीजिए क्या होगा। तो ये लेटरल जो डैम्पर है आप लोग का बोल्स्टर और सपोर्ट फ्रेम का बीच में आप लोग का ये इंस्टॉल होता है, यहीं पर लगा हुआ रहता है बोल्स्टर और आप लोग का सपोर्ट फ्रेम, इसी का बीच में आप लोग का लेटरल डैम्पर यूज होता है, याद रखिए।
Condemning wheel diameter of BLC wagon, BLC wagon में आप लोग का कंडोमिंग व्हील डायमीटर पूछा है, ये देखिए ये 780 हो जाएगा। तो नया में कितना होगा फ्रेंड्स, आप लोग के लिए ये क्वेश्चन है, कमेंट्स में बताइए। बीएलसी वागन जिसमें कंटेनर ट्रांसपोर्ट होता है, bogie low platform height container, उसका ट्रांसपोर्टेशन कोड है बीएलसी। तो इसका नया में व्हील का डायमीटर क्या होगा आप लोग कमेंट्स में बताइए। यहीं पर आप लोग क्वेश्चन के साथ चलिए, जैसे कि 780 एम एम जो कंडोमिंग थिकनेस है, नया में आप लोग के लिए क्वेश्चन है, बताइए कमेंट्स में। Validity of BPC in premium rake, premium rake के लिए देखिए आप लोग का वैलिडिटी पूछ रहा है, तो प्रीमियम रैक के लिए आप लोग का ट्वेल्व प्लस थ्री डेज दिया जाता है। ये 3 दिन क्यों दिया जाता है आप लोग को पता है, वीडियो में सब डिस्कस हो रहा है। तो अभी जो स्पेशल प्रीमियम रैक है, अभी लेटेस्ट सर्कुलर के अनुसार ये भी जान लीजिए, स्पेशल जो प्रीमियम रैक है उसके लिए बीपीसी का आप लोग का वैलिडिटी अभी नया इशू किया गया है, नया जारी किया गया है। तो लेटेस्ट सर्कुलर के अनुसार ये स्पेशल जो प्रीमियम रैक है ट्वेंटी प्लस फाइव डेज इसका वैलिडिटी है, इसको भी याद रखिए, ये भी क्वेश्चन आने लगा है। Which of the following components is not a part of freight bogie, ये देखिए फियाट बोगी का यहीं पर देखिए कौन सा आप लोग का पार्ट नहीं है पूछ रहा है, तो को-, कौन ये पार्ट नहीं है आप लोग इसको बता सकते हैं क्या होगा। तो ये देखिए आप लोग का जो कंट्रोल आर्म ये पार्ट है, माइनर पैड ये भी पार्ट है आपका, ये देखिए कर्नर रोल है, ये भी कर्व रोल या कर्नर रोल ये भी पार्ट है, लेकिन आप लोग का एंकर लिंक आप लोग का फियाट बोगी का पार्ट नहीं है। तो आप लोग बताइए एंकर लिंक, अ, माने कहाँ लगता है, गुड्स में लगता है, आईसीएफ में लगता है ना, और मेमो डेमो किस में लगता है आप लोग बताइए anchor link. Triangular locking plate for securing axle cap screw is must change item during. ये देखिए जो आप लोग का ट्रायंगुलर शेप का रहेगा, आप लोग का लॉकिंग प्लेट बोलते हैं हम लोग, एंड लॉकिंग प्लेट बोलते हैं। तो जो एंड लॉकिंग प्लेट आप लोग का जो रहेगा ट्रायंगुलर शेप का, तो इसको हम लोग मोस्ट चेंजेबल आइटम है, किसके द्वारा इसको, अ, आप लोग चेंज कर देना है, जो कि एंड कैप स्क्रू लगाने से पहले इसको यूज करते हैं, इसका ऊपर आप लोग लगाते हैं। तो ये हो जाएगा आप लोग का आरओएच के दौरान जैसे भी आप लोग को इसको आप लोग ट्रायंगुलर शेप का लॉकिंग प्लेट को चेंज कर देना चाहिए। Length of Buxton H L wagon is dash of Buxton wagon. ये देखिए length of Buxton H L wagon, Buxton H L wagon का लेंथ बड़ा होगा या छोटा होगा, मोर होगा या लेस होगा, ये आप लोग देखिए आंसर आप लोग का लिख लीजिए बक्सन एच एल वागन का। तो बक्सन एच एल वागन का लेंथ तो आप लोग का क्या होगा, मोर हो जाएगा, मोर देन हो जाएगा। तो ये आप लोग, आ, क्या होगा, ये के साथ चलिए ये ज़्यादा हो जाएगा।
आप लोग ए के साथ चलिए। जैसे कि आप लोग जानते हैं बॉक्स एन एच एल, ये देखिए बॉक्स एन एच एल जो लेंथ अपर हेड स्टॉक होता है आप लोग का, तो इसमें क्या होगा, ये हो जाएगा आप लोग का दस हज़ार चौंतीस एम एम होता है। उसी हिसाब से बॉक्सन का, ये बॉक्सन एच एल का बताया, बॉक्सन का आप लोग का nine seven eight four M M होता है length over head stock, head stock to head stock. तो इसमें आप लोग का क्या हो जा रहा है, ये इसका लेंथ बॉक्सन एच एल का लेंथ बॉक्सन से ज़्यादा हो रहा है, तो मोर देन आप लोग लीजिए। क्वेश्चन थोड़ा फ्रेंड्स ठीक आया नहीं है, फिर भी एडजस्ट करके बताने का कोशिश कर रहे हैं। तो जब भी फ्रेंड लोग को रिक्वेस्ट है, जब भी आप लोग कोई क्वेश्चन सेंड कर रहे हैं तो भाई थोड़ा अच्छा से पीडीएफ बनाइए। आजकल तो बढ़िया मोबाइल आ गया आप लोग के पास, तो पीडीएफ भी बढ़िया होना है, जिससे कि जो भी वीडियो बनाएंगे उसको साथी लोग को कोई तकलीफ नहीं होगा। आशा करता हूँ आप लोग एडजस्ट करके चलेंगे। यहीं पर देखिए पूछ रहा है कि L H B A C coaches have transformer of what rating. ये देखिए L H B A C coaches में ट्रांसफार्मर जो यूज होता है उसका रेटिंग पूछ रहा है, कितना रेटिंग का एल एच बी कोच में ट्रांसफार्मर लगता है। इलेक्ट्रिकल क्वेश्चन है, तो ये हो जाएगा आप लोग का कितना होगा कमेंट्स करके बताइए। ये आप लोग का सिक्सटी किलो वोल्ट एम्पियर हो जाएगा, ये हो जाएगा सिक्सटी किलो वोल्ट एम्पियर का आप लोग का रेटिंग होगा। यही रेटिंग का आप लोग का ट्रांसफार्मर लगता है। Which of the following is not a part of smart yard project. हम लोग अगर स्मार्ट यार्ड प्रोजेक्ट करेंगे इसमें कौन सा आप लोग का पार्ट नहीं हो सकता है, तो ये देखिए आप लोग का, अ, व्हील प्रोफाइल मॉनिटरिंग सिस्टम ये पार्ट हो जाएगा। व्हील इम्पैक्ट लोड डिटेक्टर जिसको वाइल्ड बोलते हैं ये हो जाएगा। ये देखिए आप लोग का acoustic, acoustic bearing detector A B D जो है ये भी हो जाएगा। लेकिन आप लोग का जो, अ, रेमलॉट है ये आप लोग का स्मार्ट यार्ड प्रोजेक्ट का हिस्सा होगा नहीं, तो आप लोग ऑप्शन सी के साथ चलिए। Best surface finish upon cutting of stainless steel accomplished by, ये देखिए यहीं पर पूछ रहे हैं जब भी स्टेनलेस स्टील कटिंग करेंगे तो किसमें बढ़िया सरफेस फिनिशिंग होगा, काटेंगे तो स्मूथ रहेगा, तो ये हो जाएगा आप लोग का, आ, आ, प्लाज्मा कटिंग हो जाएगा। ऑप्शन आप लोग डी के साथ चलिए। प्लाज्मा कटिंग में जब भी स्टेनलेस स्टील आप लोग कटेंगे तो वेरी स्मूथ फिनिशिंग होगा।
Buffer height of buffer height adjustment of LHB coach is done by using seam at the location. Buffer height adjustment करेंगे एलएचबी कोच का, तो ये जो सीम यूज होगा आप लोग का, जो सीम पतला पतला जो सीम यूज होगा उसको आप लोग कहाँ पर इसको आप लोग फिट करेंगे, कहाँ पर इंस्टॉल करेंगे, आप लोग इसको कमेंट्स करके बता सकते हैं। बॉडी और बोगी का जो जॉइंट होता है वहीं पर ही आप लोग का सीम यूज होता है और यही सीम यूज करके हम लोग एलएचबी कोच में बफर हाइट हम लोग एडजस्ट करते हैं। जैसे कि आईसीएफ कोच में आप लोग, अ, प्राइमरी सस्पेंशन में आप लोग क्या करते हैं, पैकिंग पीस देते हैं, पैकिंग पीस दे के आप लोग बफर हाइट एडजस्ट करते हैं। उसी हिसाब एलएचबी कोच में बॉडी और बोगी का जो जॉइंट होता है वहीं पर सिम डालते हैं, सिम डाल के बफर हाइट एडजस्ट करते हैं। तो आप लोग, अ, ऑप्शन चलिए डी के साथ चलिए। The expenditure coming on repair and maintenance of carriage and wagon are charge under. ये देखिए डिमांड नंबर का क्वेश्चन आ गया। तो आप लोग का जो, आ, एक्स-, जो खर्चा होगा आप लोग का किसमें, रिपेयर और मेंटेनेंस में, कैरेज और वागन का रिपेयर और मेंटेनेंस में जो भी खर्चा होगा वो आप लोग का डिमांड नंबर कितने के अंदर ये आएगा। <clears throat> इसको ये भी क्वेश्चन आ रहा है, इसको बढ़िया से याद रखिए। ये हो जाएगा डिमांड नंबर छः में आएगा। आप लोग का क्या छः में आएगा, रिपेयर एंड मेंटेनेंस आएगा। कैरेज और वागन का जो भी रिपेयर और मेंटेनेंस का खर्चा होगा वो डिमांड नंबर छः में आएगा। Which is not the feature of train 18। Train 18 का कौन सा फ्यूचर नहीं है, कौन सा क्वालिटी नहीं है, कौन सा गुण नहीं है, या इसमें कौन एप्लीकेबल नहीं है। तो ये देखिए आप लोग का इसमें क्या होगा, distributed traction power, traction power distribute होगा। बीच बीच में आप लोग का मोटर कोच लगेगा, जैसे कि आप लोग का मेमू डेमू में लगता है, इसी हिसाब से आप लोग का, आ, डिस्ट्रीब्यूटेड ट्रैक्शन पावर हो जाएगा। क्विक एक्सीलरेशन आप लोग का जल्दी स्टार्ट होकर जल्दी बंद होगा। क्विक एक्सीलरेशन आप लोग का क्विक स्टार्ट होगा, आ, स्पीड तुरंत पकड़ेगा। उसके बाद अंडरस्लंग प्रोपल्सन सिस्टम, ये देखिए नीचे प्रोपल्सन सिस्टम जो अंडरस्लंग होगा, ये भी सही बात है। लेकिन है जो आप लोग का, अ, कपलर फोर्सेस है, इसका फ्यूचर होगा नहीं। इसमें आप लोग का हाई कपलर फोर्स नहीं चाहिए, जैसे कि हम लोग का, अ, गुड्स में हाई कपलर फोर्स चाहिए, इसमें हाई कपलर फोर्स नहीं चाहिए।
Biodigester tank filled with human waste converted into liquid and gas with the help of. ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है कि बायोडाइजेस्टर जो बायो टॉयलेट टैंक होता है जिसमें ह्यूमन वेस्ट जो हम लोग <clears throat> लेटरिन करते हैं, ये आप लोग का टॉयलेट जाते हैं, जो ह्यूमन वेस्ट होता है ये लिक्विड और गैस में कन्वर्ट होगा किसका मदद से, तो इसमें जो बैक्टीरिया यूज होता है उसको बोलते हैं एनारोबिक बैक्टीरिया। तो आप लोग ऑप्शन ए के साथ चलिए, यही एनारोबिक बैक्टीरिया जो कि बायो टॉयलेट टैंक में यूज होता है। Resina flux is used below window level of LHB cell. देखिए विंडो जो ग्लास रहता है, विंडो आप लोग का लेवल रहेगा, उसका नीचे में रेजोना फ्लक्स आप लोग का यूज किया जाता है। तो ये पूछ रहा है कि क्या चीज़ के लिए आप लोग का रेजोना फ्लक्स यूज होता है विंडो लेवल का, आप लोग का विंडो लेवल में एलएचबी कोच में विंडो लेवल का नीचे यूज होता है एलएचबी कोच में ये रेजोना फ्लक्स। तो इसका कारण क्या है, इसका कारण है हीट इंसुलेशन, आप लोग का हीट इंसुलेशन का रूप में ये रेजोना फ्लक्स काम करता है। In passenger train without toilet under gear examination brake system attention and pit line is done after. ये देखिए आप लोग का ये आरपीसी फोर आप लोग का रिवाइज्ड पॉलिसी सर्कुलर, इसमें आप लोग का मेंशन किया गया है। इसमें आप लोग का ए, कैसे भी आप लोग का मेंटेनेंस होगा प्राइमरी सेकेंडरी डिपो में, उसके बारे में दिया गया है। तो आप लोग का यहीं पर पूछ रहे हैं कि पैसेंजर ट्रेन होगा जिसमें कि टॉयलेट रहेगा नहीं, आप लोग का विदाउट टॉयलेट रहेगा। इसमें पूछ रहे हैं कि under gear examination brake system attention and pit line होगा तो कितने दिन के बाद होगा, मतलब बीपीसी का वैलिडिटी पूछ रहा है यहीं पर। तो आप लोग का ये क्या होगा कमेंट्स में बता सकते हैं। तो ये जो आप लोग का विदाउट टॉयलेट वाला सिस्टम रहता है उसमें आप लोग का सात दिन का बीपीसी का वैलिडिटी दिया जाता है, जो कि आप लोग का प्राइमरी एंड में आप लोग का एग्जामिनेशन होगा। तो इसका वैलिडिटी क्या होगा, ये आप लोग का सात दिन होगा या तीन हज़ार पाँच सौ किलोमीटर होगा। ये याद रखिए, जो भी पहले आप लोग का हो जाएगा उसी हिसाब से उसका फिर से मेंटेनेंस होगा, फिर से बीपीसी हो इशू होगा। तो आप लोग ऑप्शन ए के साथ चलिए। Out of course attention of wheel changing is done at. ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है कि इंडायरेक्ट आप लोग को पूछ रहा है कि कहाँ पर आप लोग का व्हील चेंजिंग होगा। तो देखिए जैसे कि आप लोग जानते हैं आईओएस डिपो में आप लोग का बॉडी बॉडी बॉगी कनेक्शन आप लोग का खोला जाएगा, उसके बाद ट्रॉली आप लोग का बाहर निकाला जाएगा, उसके बाद ही आप लोग का व्हील चेंज होगा। तो ये देखिए व्हील चेंज करने के लिए आयुष डिपो का जरूरी है आप लोग का। <clears throat> हालांकि सिकलाइन सिकलाइन में भी सुविधा होता है, लेकिन आप लोग का आयुष डिपो में ही ये प्रोविज़न रहता है कि आप लोग का व्हील चेंजिंग हो सके। तो इसका बेस्ट आंसर आप लोग का होगा आयुष डिपो होगा।
The star depot implementation in coaching depot will reduce primary rake maintenance time by. ये देखिए यहीं पर जैसे स्टार डिपो पूछ रहा है, इसमें जो मेंटेनेंस का जो टाइम रहता था, पहले हम लोग जो मेंटेनेंस करते थे कोचिंग डिपो में, एक तो प्राइमरी आप लोग का जो रैक रहता है, स्टैंडर्ड रैक रहता है 24 कोचेस का, इसके लिए छः घंटा टाइम लिया जाता था। अभी स्टार डिपो के लिए जहाँ पर कि सब कुछ सुविधा है, प्रोविज़न है, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़िया है, स्टार डिपो में क्या होगा, इसका जो प्राइमरी मेंटेनेंस का टाइम तो आप लोग का क्या कर दिया गया है, चार घंटा में इसको रिड्यूस कर दिया गया, दो घंटा घटा के चार घंटा कर दिया गया प्राइमरी एग्जामिनेशन के लिए। एक तो स्टैंडर्ड twenty two coaches L H B या आप लोग का twenty four coaches I C F के लिए, तो इसमें कितना घंटा आप लोग का रिड्यूस हो गया है पूछ रहे हैं, तो यहीं पर आप लोग का दो घंटा रिड्यूस हुआ है, दो घंटा रिड्यूस होकर इसका टाइमिंग अभी चार घंटा हो गया। ये भी ओनली फॉर स्टार डिपो के लिए, जहाँ पर सब कुछ सुविधा हो, प्रोविज़न हो, वहीं पर ही आप लोग का ये होगा, अन्यथा आप लोग का अलग डिपो में जे एज यूजुअल जैसे लिया जाता है छः घंटा, वैसे ही मेंटेनेंस किया जाता है। The feeder line between L H B coaches carry electric supply. ये देखिए यहीं पर आप लोग का क्या पूछ रहे हैं, the feeder lines between L H B coaches carry electric supply. A L H B coach to L H B coach आप लोग का जो पावर सप्लाई होगा, इसका फीडर जो सप्लाई होगा, वो उस आप लोग का इसमें बोल रहा है कि कितना आप लोग का <clears throat> जो एक कोच से दूसरा कोच को सप्लाई जाएगा, यही यही पूछ रहा है throughout the length of L H B coach. तो ये आप लोग का हो जाएगा थ्री फेज सात सौ पचास वोल्ट आप लोग का ये फीडर लाइन में आप लोग का दिया जाता है, एक कोच से एक कोच दूसरा कोच तक आप लोग का स्टार्टिंग से लास्ट तक जाता है, तो ये हो जाएगा थ्री फेज सात सौ पचास वोल्ट। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, बाकी सॉल्व करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जैसे कि हम बोल रहे थे ये क्वेश्चन को मनोज कुमार जी ने इसको सेंड किए हैं, जो कि अभी फ़िलहाल उन, उनका आप लोग का ASANSOL DIVISION में JE MECHANICAL पावर में लेटेस्ट एग्जाम दिए थे, उसमें उन लोग का सिलेक्शन हुआ है। तो चलिए आप लोग भी उनका जैसा मेहनत कीजिए, प्रिपरेशन के ज़रूर होगा, नहीं होके कहाँ जाएगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिए, और आप लोग जो भी नए फ्रेंड्स हैं उनको बोलिए कि चलिए भाई सब्सक्राइब करवा लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिए। जय हिंद दोस्तों।